हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए टू नंबर्स का स्क्वायर, वो भी Vedic Maths के द्वारा। फटाफट से देखेंगे कैसे हम निकाल सकते हैं दो नंबर का या टू डिजिट का स्क्वायर। ध्यान रखिएगा, ऐसे टू डिजिट जो कि आपके 50 नंबर के पास हो या 50 से कम हो या 50 से ज्यादा हो, तो फटाफट से कैसे निकाल सकते हैं, आइए समझते हैं वन बाय वन। सबसे पहले आपके सामने नंबर लिखा हुआ है 54 का स्क्वायर निकालिए। मेरे प्यारे बच्चों, 54 का स्क्वायर का मतलब क्या होता है? 54 मल्टीप्लाई 54। जैसा कि आपने मेरी पिछली क्लास में देखा होगा कि अगर आप दोनों का मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हैं, आपने सीखा हुआ, फटाफट से दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तब भी आपका आंसर निकल के आ जाएगा। अगर आपको डायरेक्ट पूछा जाए कि टू डिजिट का स्क्वायर निकालिए, वो भी 50 के पास हो, तो फटाफट से कैसे निकालेंगे, आइए समझते हैं। सबसे पहले क्या करना है बच्चों, सबसे पहले देखना है कि मेरा जो 50 से कितना ज्यादा दे रखा है। तो आप बोलेंगे ये मेरा जो नंबर है वो 50 से प्लस फोर ज्यादा है। कितना ज्यादा my dear? चार ज्यादा दे रखा है। तो आप प्लस फोर इस तरह से इंडिकेट कर लेंगे। इसके बाद का स्टेप क्या करना है, इसके बाद आपको करना होगा बेटा 25 में प्लस फोर कर देना है। जैसे आप 25 में 4 प्लस करेंगे बेटा कितना हो जाएगा, 29 आ जाएगा। और उसके बाद में क्या करना है, इस 4 का स्क्वायर कर देना है। क्या करना है my dear, मैं लिख देता हूं यहां पर, इस 4 का क्या करना है बेटा, आपको 4 का स्क्वायर करना है। कितना हो गया, 16। तो इस 4 का स्क्वायर करने के बाद में कहां लिख देना है आपको, यहां लिख देना है। कितना आंसर आ जाएगा, 29 16। ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है my dear, इस तरह से आप इसके आंसर निकाल सकते हैं। चलिए कुछ और देखते हैं डिजिट जिनका हम स्क्वायर फाइंड करने वाले हैं। आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सबसे पहले किसका निकालेंगे हम लोग, हम निकालने वाले हैं 57 का स्क्वायर निकालने वाले हैं। वही तरीका निकालेंगे आपका कि 50 से ये नंबर कितना ज्यादा है, तो आप बोलेंगे सर प्लस सेवन ज्यादा है। कितना हो गया, प्लस सेवन ज्यादा दे रखा है। अब करना है क्या my dear इसके अंदर, अब आपको करना होगा 25 में 7 को ऐड कर देना। 25 प्लस सेवन कितना हो गया my dear, ये हो गया आपका 32। 32 को आपको यहां लिख देना है। इसके बाद का स्टेप क्या करना है आपको, इसके बाद आपको करना है इस नंबर का जितना ज्यादा है उसका क्या करना है, स्क्वायर कर देना है। 7 का स्क्वायर कितना होता है, 49। वो कहां लिख देना है आपको, वो 49 आपको करके क्या लिख देना है, यहां लिख देना है। ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। चलिए कुछ और देखते हैं, फटाफट से सीखेंगे। ये बेटा कितना ज्यादा नंबर दे रखा है, तो आप बोलेंगे सर 6 ज्यादा दे रखा है, मतलब कितना, प्लस सिक्स ज्यादा दे रखा है। फिर क्या बताया था बेटा मैंने आपको, फिर बताया था कि अगर 6 नंबर ही ज्यादा दे रखा है तो 25 में प्लस सिक्स कर देंगे, 25 प्लस सिक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा my dear, 31 हो जाएगा।
इसके बाद क्या करना होगा आपको, इसके बाद सिंपल स्टेप, इस नंबर का क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है। स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स का स्क्वायर कितना थर्टी सिक्स होता है। उसे कहाँ लिख देंगे आप, यहाँ लिख देंगे। ये क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस तरह से अगर आप 50 से जो नंबर ज्यादा होगा उसका फटाफट से स्क्वायर निकाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर अगर 50 से कम नंबर हो तो हम उसको कैसे निकालेंगे। आइए जानते हैं बेटा। यह आपके सामने दे रखा है स्क्रीन पे 50 से कम नंबर वाले का स्क्वायर निकालो। तो फटाफट से कैसे निकालेंगे समझते हैं। ये नंबर जो मेरा दे रखा है ये मेरा 50 से कितना कम है आपको ये देखना है। तो आपने बोला सर ये जो मेरा नंबर दे रखा है ये तीन कम है, कितना कम है, थ्री, तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पे माइनस थ्री कम है तो करना क्या होगा my dear, आपको कुछ नहीं करना, ये नंबर को 25 से माइनस कर देना, 25 माइनस थ्री हो जाएगा। जैसे 25 में से तीन जाएगा कितना बचेगा यहाँ पे, 22 बचेगा। उसके बाद में क्या करना my dear, उसके बाद में आपको इस नंबर का स्क्वायर कर देना है। स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर बेटा कितना होगा, नाइन। पर यहाँ पे जब लिखेंगे तो टू डिजिट में लिखेंगे नाइन को, मतलब नाइन नहीं लिखना है, कितना लिखना है, इसको जीरो नाइन लिखना है। ये क्या हो जाएगा आपका 47 का स्क्वायर निकल के आ जाएगा। आइए एक और समझते हैं जिससे आपकी समझ में और अच्छे से आ जाएगा कि किस तरह से हम टू डिजिट का स्क्वायर Vedic Maths के द्वारा सॉल्व कर सकते हैं, जो कि हमारा 50 से कम दे रखा। आप यहाँ देखेंगे 43 का स्क्वायर निकालने वाले हैं तो इस नंबर 50 से मेरा कितना कम है, तो आपने कहा सर ये मेरा 7 कम दे रखा है। कितना दे रखा है, 7 कम दे रखा है। तो आप करना है क्या आपको, अब कुछ भी नहीं करना, 25 में से 7 को माइनस कर देना है। जैसे ही आप 25 में 7 को माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा 18 मिल जाएगा। अब क्या करना है, अब आपको कुछ भी नहीं करना, इस 7 का स्क्वायर कर देना है। स्क्वायर करेंगे बेटा कितना आ जाएगा, 7 का स्क्वायर कितना होता है, 49 होता है। 49 को कहाँ लिखना है बेटा, यहाँ लिख देना है, तो कि मेरा क्या आ जाएगा, आंसर निकल के आ जाएगा। इस तरह से आप इजीली टू डिजिट का स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं Vedic Maths के द्वारा, जहां हमने सीखा 50 से ज्यादा नंबर का देखा और 50 से कम नंबर का देखा था। आप इस ट्रिक को घर पे जाके यूज करिएगा, कुछ डिजिट लिखिएगा ताकि आपकी प्रैक्टिस परफेक्ट हो जाए और आप स्क्वायर निकालने में सक्षम हो जाए। ठीक है बच्चों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।